बुधवार की रात शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद अब सवाल यह है कि अब उनका और उस पार्टी का भविष्य क्या होगा जिसे उनके पिता ने बनाया था। उनके अधिकतर विधायकों के विद्रोह के बाद उनके पास 55 से केवल 13 विधायक बचे हैं। विद्रोही विधायकों का आरोप था कि उद्धव ठाकरे पर उन्हें भरोसा नहीं था, क्योंकि उन्हें हिंदुत्व की विचारधारा को त्याग कर हिंदू राष्ट्रवाद की उनकी मूल विचारधारा की अनदेखी करके शरद पवार की ncp और congress पार्टी के साथ मिलकर सरकार बना ली थी। नमस्कार, आप देख रहे हैं नज़र टुडे, मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा झा। विद्रोह करने वाले उनचालीस शिवसैनिक विधायक अपने राज्य महाराष्ट्र से हजारों किलोमीटर दूर असम के गुवाहाटी शहर के एक होटल में कई दिनों तक छिपे रहे। वरिष्ठ मंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में विद्रोही अब मुंबई लौट आए हैं और बीजेपी के साथ मिलकर उन्होंने सरकार भी बना ली है। शिवसेना और बीजेपी 30 सालों तक भागीदारी रहने के बाद 2019 में अलग हो गए थे। शिवसेना मुंबई और राज्य में कुछ अन्य हिस्सों में एक शक्तिशाली पार्टी के तौर पर रही है, लेकिन अपने दो तिहाई विधायकों की बगावत और सत्ता से कई साल के बाद पहली बार बाहर होने पर उसे अपने अस्तित्व के लिए जूझना पड़ रहा है। शिवसेना को बड़े झटके कई बार अतीत में भी लग चुके हैं, लेकिन सियासी विश्लेषकों का कहना है कि इस बार विद्रोह से इसे काफी बड़ा झटका लगा है। राजनीतिक विश्लेषक सुहास पलसिकार का कहना है कि पार्टी में विद्रोह शिवसेना के पतन का शुरुआत है। पार्टी के पूर्व सांसद भरत कुमार रावत का मानना है कि विद्रोह ने पार्टी को बुरी तरीके से नुकसान पहुंचाया है। पार्टी को इस तरीके के संकट का कभी भी सामना नहीं करना पड़ा था। कई शहरों में जमीनी स्तर के समर्थकों और कार्यकर्ताओं ने भी पार्टी छोड़ना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि इससे उद्धव ठाकरे और पार्टी दोनों के लिए अभी नहीं तो कभी नहीं वाली स्थिति पैदा हो गई है। शिवसेना की स्थापना 1966 में उद्धव ठाकरे के करिश्माई पिता बाला साहेब ठाकरे ने की थी। शिवसेना पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में विभाजित हुई थी, जब वरिष्ठ नेता छगन भुजबल ने कई विधायकों और जमीनी सतह के कार्यकर्ताओं के साथ पार्टी छोड़ दी थी। एक अन्य नेता नारायण राणे ने भी 2005 में पार्टी छोड़ दी और कुछ विधायकों को अपने साथ लेकर चले गए, जिसे उस समय एक बड़ा झटका माना जा रहा था, क्योंकि पार्टी में कई लोग उद्धव की जगह उस समय के लोकप्रिय नेता राज ठाकरे को बाल ठाकरे का राजनीतिक वारिस मान रहे थे। भारत के बहुदलीय लोकतंत्र में शिवसेना जैसे क्षेत्रीय दल काफी राजनीतिक दबदबा रखते हैं और अक्सर राज्य विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय दलों को हराते हैं। यदि एक पार्टी आम चुनाव में बहुमत हासिल करने में विफल रहती है तो शिवसेना जैसी क्षेत्रीय पार्टियां एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
राष्ट्रीय राजनीति को प्रभावित करने की शिवसेना की क्षमता के कारण पार्टी अक्सर सुर्खियों में रह चुकी है। पार्टी के दिवंगत नेता बाला साहेब ठाकरे एक राजनीतिक कार्टूनिस्ट थे। उन्होंने 1960 के दशक में अन्य राज्यों से आकर मुंबई में नौकरी करने वालों के खिलाफ मराठियों की हिमायत करते हुए एक आंदोलन खड़ा कर दिया। उनका कहना था कि मुंबई पर पहला अधिकार स्थानीय लोगों का है। बाला साहेब ठाकरे की उग्र बयानबाजी ने उन्हें भारत के सबसे विवादित राजनेताओं में से एक बना दिया। जब वो अपने सियासी करियर की शिखर पर थे तो उनके एक आवाज पर मुंबई और महाराष्ट्र में चक्का जाम हो जाया करता था। बाबरी मस्जिद के गिराए जाने के बाद उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे में मुंबई में हुए दंगों की एक सरकारी जांच में शिवसेना के सदस्यों और इसके कई पार्टी नेताओं को मुसलमानों पर हमलों की साजिश रचने के दोषी ठहरा दिया गया था। लेकिन बाला साहेब ठाकरे को दंगे से संबंधित किसी भी अपराध के लिए कोई दोषी नहीं ठहराया गया। पार्टी 2014 और 15 में काफी सुर्खियों में रही थी। पार्टी भारत और पाकिस्तान के बीच क्रिकेट संबंधों को बहाल करने के लिए शुरू हुई थी और बातचीत को रद्द करने में सफल भी रही थी। इनसे पाकिस्तान गायक गुलाम अली के एक संगीत कार्यक्रम को भी रद्द करवा दिया था। एक पूर्व पाकिस्तानी विदेश मंत्री की किताब का विमोचन भी नहीं होने दिया गया था। विश्लेषकों का कहना है कि शिवसेना को अब अपने आधार को मजबूत करना होगा। उन्हें ये विश्वास दिलाना मुश्किल होगा कि उनमें अभी भी वही उग्रता बाकी है जिसने इसे अतीत में लोकप्रियता दिलाई थी और जिसके लिए उसे बदनामी का भी सामना करना पड़ गया था। उद्धव ठाकरे की जीवनी लिखने वाले मुंबई के एक वरिष्ठ विश्लेषक का कहना है कि शिवसेना गंभीर संकट में है और उनके प्रमुख को अब अपनी पार्टी को नए सिरे से बनाने की जरूरत है। वो कहते हैं, शिवसेना ने 1960 के दशक में मराठियों की अस्तित्व संबंधित चिंताओं में जन्म लिया था। ये बाद में दक्षिणपंथी हिंदुत्व विचारधारा में चली गई, लेकिन आज ये एक बार फिर से अस्तित्व संबंधित चिंताओं का सामना कर रही है। उनका कहना है कि शिवसेना को अपने जमीनी कार्यकर्ताओं के पास वापस जाने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा है, इससे पार्टी को दोबारा खड़ा करने में मदद मिलेगी, लेकिन इसमें कुछ साल अभी लगेंगे। यदि पार्टी के उनचालीस बागी विधायक भाजपा के साथ मिलकर अगली सरकार बना लेते हैं तो उद्धव ठाकरे वाले धड़े को राजनीतिक गुमनामी में कुछ समय बिताना पड़ सकता है। अगर उनके कार्यकर्ता भी विद्रोही का समर्थन करना शुरू कर देते हैं तो ठाकरे की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ जाएंगी। फिलहाल ये स्पष्ट नहीं है कि विद्रोह ने उन्हें जमीनी स्तर पर कितना नुकसान पहुंचाया है। विधायक राहुल पाटिल उन चंद विधायकों में से हैं जो अपने नेता उद्धव ठाकरे के प्रति अब तक वफादार रहे हैं। उनका कहना है कि कार्यकर्ता अब भी उद्धव ठाकरे के प्रति वफादार हैं। वो कहते हैं, शिवसेना एक विचार है, एक आंदोलन है।
किसी विचार को कोई नहीं मार सकता। हम बाला साहेब की संतान हैं और अपनी मृत्यु तक उनके वफादार रहेंगे। ठाकरे परिवार को इस बात से राहत मिल सकती है कि पार्टी अतीत में हमेशा इस तरीके के झटके से उभरने में सफल रही है। पार्टी के नेता गुरुशांत धतगांवकर का मानना है कि पार्टी हर झटके के बाद मजबूत होकर उभरी है। हम भाजपा के साथ साझेदारी में सत्ता में थे, लेकिन वो साझेदारी और शक्ति अब मजबूत नहीं है। हम मानते हैं कि शिवसेना के सामने ये अब तक की सबसे बड़ी चुनौती है। वो कहते हैं, अब आप सत्ता में होते हैं तो गांव में जब हम कोई भी काम करते हैं उसके लिए नियमित रूप से फंड आता है। यदि विधायक अपनी पार्टी से है तो फंड अधिक आसानी से उपलब्ध हो सकता है। यदि हम काम करने में असमर्थ हैं तो हम अपने मतदाताओं को खो देते हैं। लेकिन विधायक राहुल पाटिल को विश्वास है कि मतदाता अगले विधानसभा चुनाव में विद्रोहियों को दंडित करेंगे। अगला चुनाव ढाई साल के बाद होना है। वो आगे कहते हैं, मतदाता विद्रोहियों से नाराज हैं और उन्हें चुनाव में सबक जरूर सिखाएंगे। कुछ लोगों का मानना है कि शिवसेना की पहचान ठाकरे परिवार से जुड़ी हुई है और इससे उसे वापसी करने में मदद मिल सकती है। जानकारों का कहना है कि उन्हें अपनी पार्टी को दोबारा से शुरू करने के लिए बाल ठाकरे की विरासत पर दावा करने के लिए दोगुनी मेहनत करनी पड़ेगी और यही वजह है कि एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाले गुट बार-बार बाला साहेब ठाकरे के नाम की कस्में खाते रहते हैं। अभी ऐसा लगता है कि उद्धव ठाकरे के विरोधी उनके पिता के विरासत उनसे छीनने की कोशिश कर रहे हैं। सवाल यही है कि क्या उद्धव ठाकरे अगले विधानसभा चुनाव तक मजबूत और असली शिवसेना कहलाने के लायक बन सकते हैं? बाकी आपने इस कहानी से ये तो समझ लिया होगा कि क्या बाला साहेब ठाकरे की जो पार्टी है वो वापसी कर पाएगी या उद्धव ठाकरे क्या महाराष्ट्र में दोबारा से वापसी कर पाएंगे। अभी ये देखना बाकी है और किस तरीके से महाराष्ट्र की सियासत फिर पलटेगी ये लोगों को इंतजार है। बाकी आगे की खबरों के लिए देखते रहिए नजर।